हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके सामने Gourav Miglani. टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि आपके इसी चैनल पर 90% वीडियोस मैंने बोर्ड और मार्कर की हेल्प से एक्सप्लेन की हुई हैं, तो आप उन वीडियोस को इन प्लेलिस्ट के अंदर अच्छे से देख सकते हैं। तो अब हम जो केस डिस्कस करने जा रहे हैं वो केस बहुत ही सिंपल है। गिनिका, तनिष एंड रोहित कॉलेज के दिनों से ही फ्रेंड्स हैं, पर ये अलग-अलग बिजनेस करते हैं आज की डेट में। रेगुलर इनमें मीटिंग होती रहती है, मतलब मिलते रहते हैं, मीटिंग होती रहती है। ये लोग बिजनेस के आइडियाज डिस्कस करते हैं, काफी सारे नोट्स इनके बीच में एक्सचेंज होते हैं। कौन-कौन से नोट्स? कस्टमर सेटिस्फेक्शन को लेकर, marketing efforts, product designing, selling technique, social concern, मतलब सोसाइटी के जो जो मुद्दे हैं उनको लेकर भी ये डिस्कस करते हैं। एक मीटिंग हो रही थी जिसमें गिनिका ने तनिष और रोहित का ध्यान आकर्षित किया कंज्यूमर्स के साथ हो रहे शोषण के लिए कि आजकल जो कंज्यूमर के साथ जो शोषण हो रहा है तो उसकी तरफ तनिष और रोहित का ध्यान आकर्षित किया। और गिनिका ने बताया कि आजकल बहुत सारे सेलर ऐसे हैं जो कंज्यूमर्स का अलग-अलग तरीके से शोषण करते हैं। सोसाइटी में जो नैतिक मूल्य हैं, जो एस्पेक्ट है Marketing के, उसकी ओर ध्यान ही नहीं देते हैं, बल्कि कंज्यूमर का शोषण किया जाता है। पर गिनिका कहती है कि मैं खुद ऐसा कोई भी गड़बड़ वाला काम नहीं करती हूं। फिर तनिष ने बताया कि they were under pressure to satisfy the customer, हम कस्टमर को सेटिस्फाई करने के लिए अंडर प्रेशर में रहते हैं। उसने ये भी बताया कि कंज्यूमर इतना नहीं खरीदता या इतनी मात्रा में नहीं खरीदता है जब तक हम कंज्यूमर को कन्विंस नहीं करते हैं, मोटिवेट नहीं करते हैं प्रोडक्ट खरीदने के लिए। इसी तरह से फिर रोहित ने भी बताना स्टार्ट किया कि एक company can not achieve its objective without understanding the needs of the customers. अगर हम कस्टमर्स की आवश्यकताओं को ध्यान में नहीं रखते हैं तो कंपनी अपना टारगेट, अपना ऑब्जेक्टिव कभी भी अचीव नहीं कर पाती है। तो ये एक बिजनेसमैन की ड्यूटी है कि हम कंज्यूमर की सेटिस्फेक्शन को ध्यान में रखें, क्योंकि बिजनेस को जो भी रिसोर्सेज मिलते हैं वो सारे सोसाइटी से ही मिलते हैं। तो रोहित ने आगे और बताया कि वो खुद जो भी करता है, बिजनेस करता है, जितनी भी बिजनेस के काम करता है, तो वो सारे कस्टमर्स की नीड्स को ध्यान में रख के करता है। क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि identify the various types of thinking that guided Ginika, Tanish and Rohit in the marketing effort of their business. Also state one or more feature of the various type of thinking identified that is not given in the above para. ऊपर वाले पैराग्राफ्स के अंदर हमको बताना है कि गिनिका, तनिष और रोहित ने अपने Marketing एफर्ट कौन-कौन से लगाए हुए हैं, उनके फीचर्स भी बताने हैं अगर एक दो हमें पता है, और एक दो चीजें हम अपनी थिंकिंग अपने लेवल पे भी बता सकते हैं जो ऊपर वाले पैराग्राफ में अब तक आइडेंटिफाई नहीं है, ऊपर वाले पैराग्राफ में अब तक वो बातें अगर नहीं बताई गई हैं।
तो तीनों की यहाँ देखा जाए तो गिनिका, तनिष और रोहित की Marketing एफर्ट्स को लेकर अलग-अलग थिंकिंग है। सबसे पहले बात करते हैं गिनिका की। गिनिका का हमने टॉपिक जो अभी डिस्कस किया वो है सोसाइटल Marketing कॉन्सेप्ट, क्योंकि गिनिका कंज्यूमर के शोषण के विरुद्ध तो है ही सही, सोसाइटी में जो नैतिक मूल्य होती हैं उसको भी पालन करने की बात कर रही थी। तो definitely the main focus of this philosophy is on the both the need of the potential buyer as well as the concern for the society. मतलब हम सोसाइटी को भी देखते हैं, बायर्स की आवश्यकताओं को भी ध्यान में रखते हैं, मतलब लोग क्या खरीदना चाहते हैं, उनकी क्या आवश्यकता है, सोसाइटी की तरफ भी हमारा बहुत बड़ी मात्रा में ध्यान है। The ends include the profit maximization through customer satisfaction and the social welfare. मतलब इस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग हम प्रॉफिट भी कमा लेते हैं और हमारा सोशल वेलफेयर, समाज का वेलफेयर भी हो जाता है, सोशल वेलफेयर, समाज का कल्याण भी हो जाता है। तो कस्टमर की सेटिस्फेक्शन अगर है तो कस्टमर की अगर सेटिस्फेक्शन है तो हमें प्रॉफिट भी मिलेगा और इस सोसाइटल कॉन्सेप्ट के साथ हम सोशल वेलफेयर भी कर लेते हैं। बात आती है फिर तनिष की। तनिष ने जो बात की है वो है सेलिंग कॉन्सेप्ट, क्योंकि सेलिंग कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग ही हम अपना प्रोडक्ट कंज्यूमर को सेल करते हैं। तो the main focus of the philosophy is on the existing product, हम अपने प्रोडक्ट के ऊपर फोकस करते हैं। The end include profit maximization through sales volume, हम सेल्स को इंक्रीज करके प्रॉफिट मैक्सिमम करने की बात करते हैं। यही बात तनिष ने कही है कि हमें क्या करना होता है, हमें कंज्यूमर को प्रोडक्ट सेल करना होता है, जिसके लिए हम कंज्यूमर को मोटिवेट भी करते हैं। यही बात तनिष ने ऊपर केस में हमें बताई है। फिर बात आती है रोहित की। रोहित ने जिस अकॉर्डिंग बात की है वो है Marketing कॉन्सेप्ट के according. The main focus of this philosophy is on the customer needs. The end include the profit maximization through consumer satisfaction. इसमें हम कंज्यूमर की सेटिस्फेक्शन का ध्यान रखते हैं और उस वजह से हमें प्रॉफिट हो पाता है। तो अगर हम ध्यान से देखें इन तीनों कॉन्सेप्ट के अंदर, इसमें हम सेल ज्यादा करने की बात करते हैं तब प्रॉफिट कमाते हैं। इसमें हम कस्टमर की सेटिस्फेक्शन की ओर ध्यान ज्यादा रखते हैं तब प्रॉफिट कमाते हैं। इसमें कंज्यूमर सेटिस्फेक्शन भी इंपॉर्टेंट है और सोशल वेलफेयर भी इंपॉर्टेंट है। तो इन कॉन्सेप्ट्स को लेकर पूरा डिटेल अगर आपको देखना है तो मैंने आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है कि सोसाइटल कॉन्सेप्ट क्या है, प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट क्या है, प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट क्या है, सेलिंग कॉन्सेप्ट क्या है, Marketing कॉन्सेप्ट क्या है। वीडियो ओवर करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ और इंपॉर्टेंट लिंक्स भी दिए हुए हैं, आप उन्हें भी स्टडी कर सकते हैं। तो यहां तक का वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।